नमस्कार दोस्तों, Mithilanchal Express में आप सभी का स्वागत है। Darbhanga Airport टर्मिनल जाना होगा बेहद आसान, 15 अप्रैल तक पूरा हो जाएगा यह काम, जाने रूट प्लान। जयनगर Darbhanga एनएच से यात्रियों के सीधे टर्मिनल तक पहुंचने के लिए पहुंच पथ निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। अब यात्री Darbhanga Airport के टर्मिनल तक बगैर परेशानी से पहुंच सकेंगे। सड़क एवं एयरपोर्ट परिसर के बीच स्थित कमला नदी पर कलवर्ट बनाने का काम तेजी से चल रहा है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। पहुंच पथ काफ़ी चौड़ा बनाया जा रहा है, जिससे यात्रियों को आने जाने में परेशानी नहीं होगी। पहुंच पथ का काम पूरा होने के बाद बुजुर्ग यात्रियों को भी टर्मिनल तक पहुंचने में सहूलियत होगी। इस रास्ते पर शेड भी बनाने का निर्देश दिया गया है। जाहिर है कि इस निर्माण कार्य के लिए पूरा होने के बाद Darbhanga Airport की खूबसूरती भी बढ़ जाएगी। फिलहाल यात्रियों को एयरफोर्स स्टेशन के मुख्य द्वार से होकर टर्मिनल तक जाना पड़ता है। दरअसल एयरपोर्ट टर्मिनल तक यात्रियों को पहुंचने में उन्हें काफ़ी दूरी तय करनी पड़ती है। विपरीत मौसम में काफ़ी दूरी पैदल ही तय करने से यात्रियों की परेशानी बढ़ जाती है। खासकर तेज धूप और बारिश के दौरान एनएच से टर्मिनल भवन तक पहुंचने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। Darbhanga के डीएम राजीव रोशन ने पहुंच पथ निर्माण कार्य 15 अप्रैल तक पूरा करने का सख्त निर्देश दिया है। एयरपोर्ट अप्रोच रोड बन जाने से यात्रियों को टर्मिनल भवन तक पहुंचने में काफ़ी सुविधा होगी। यात्री आसानी से अपनी गाड़ी से टर्मिनल तक आ सकेंगे। बावजूद इसके Darbhanga Airport तक फोर लाइन से आसानी से पहुंच जाने की वजह से मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, अररिया, सहरसा, सुपौल आदि जिले के यात्री बड़ी संख्या में पटना एयरपोर्ट से अधिक Darbhanga से यात्रा करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी अपडेट। आप हमको बताइए, क्या Darbhanga Airport से अगर आप यात्रा करते हैं तो आपको Darbhanga Airport से यात्रा करना कैसा लगता है? साथ ही अगर वहाँ पे कोई परेशानी होती है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम उस पर वीडियो बना सकें और परेशानी को उजागर कर सकें। और साथ में यह भी बताएं, अगर Darbhanga Airport पर यात्रा करने पर आपको क्या-क्या सहूलियत होती है, दोनों बातें बताएं। धन्यवाद।